हेलो एब्रीवन कैसे हैं आप सब आज देखे मैं आपके साथ इस ब्यूटिफुल डिजाइन की वीडियो शेयर करने वाली हूँ और यह डिजाइन देखे हमारा कितना सुंदर कितना प्यारा डिजाइन बना है ना इसे आप लेडीज के काडिगन में आप जाकिट में सुंदर और बहुत प्यारा डिजाइन बन कर आया है और देखने में यह इतना सुंदर लग रहा है बनाने में बिलकुल असान है सिर्फ शिक्स रो का यह हमारा डिजाइन है छे रो में हमारा यह इतना भड़िया डिजाइन और ऐसे यह बन कर आता है सीधी तरफ से यह इस बनेगा ठीक है और सीधी तरफ से इस तरह से और इस डिजाइन को आप किसी भी कलर में बना सकते हैं डार्क में लाइट में हर एक कलर में भी यह बहुत सुंदर बन कर आएगा और जो हमें इसे बनाने के लिए फंदे चाहिए वो हमें देखे यहां से 13 फंदे चाहिए यह 13 इस तरह से आपने यह मंटिपल करते हुए फंदे डाल लेने है और लास्ट में आपके तीन फंदे होने चाहिए तो यह डिजाइन आपका अच्छे से सेट हो जाएगा तो चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं इसे बनाना इस डिजाइन की फर्स्ट रो सीजी तरफ से स काढ़ें एकुणा ऐल्ड़णे हो ड़ागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे एक आज दो आगे से स्लाइड डालेंगे दो फंदो में यहाँ पर दो का एक कर देंगे आज से स्लाइड ना थहet अब यहां पर जाली डालेंगे तो ड़ागा अपनी तरफ करेंगे चार पंद उतारेंगे, ऐसे सीधा कर लेंगे, दो फंदों में पीछे से स्लाइड डालते हुए दो का एक, इस तरह से, अब दो फंदे सीधे, एक, दो, ये थर्टीन फंदों का डिजैन है, थर्टीन फंदे रेखे बनकर कंप्लीट है, एस्टीच को छोड़िए, ये एक फंदा उल्ट दो सीधे, फिर यहां पर हमने दो का एक किया, आगी से स्लाइड डालते हुए, यहां पर जाली डाली, चार फंदे सीधे, फिर से जाली डाली, फंदा उतार कर सीधा किया, और दो का एक कर दिया यहां से, पीछे से स्लाइड डालते हुए, दो फंदे सीधे, ये रेखे, य दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, एक, तेरा इसी डिजैन को पूरी स्लाई में आपने रिपीट करते जाना है फिर से रिपीट करेंगे तो धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा अब धागा दूसरी तरफ करेंगे दो फंदे सीधे एक और ये दो दो फंदे सीधे बनाने के बाद अब आगे से स्लाई डालेंगे इन दो फंदों में और दो का एक कर देंगे दो का एक करने के बाद धागा अपनी तरफ यहां पर जारी डालेंगे और चार फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार फिर धागा अपनी तरफ यहाँ पर जारी डालेंगे इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा करेंगे इन दो फंदों में स्लाई डालेंगे पिछे से दो कई कर देंगे फिर दो फंदे सीधे इसी डिजैन को देखिए हमने दुवारा से यहाँ पर रिपीट किया है आपकी स्लाई में जितने भी फंदे हैं आपने ऐसे ही रिपीट करते जाना है और लास्ट में आपके पास दो फंदे बचेंगे जिसमें से एक फंदा आप उल्टा और एस्टिच का फंदा सीधा बनाएंगे तो ऐसे ही ये first row बनकर हमारी complete हो गया है second row उल्टी तरफ से इस first फंदे को उतारेंगे उतारने के बाद धागा दूसरी तरफ कर लेंगे अब ये एक फंदा हमारा सीधा एक फंदा सीधा बनाने के बाद धागा अब बारा फंदे हमारी ये उल्टे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा अब ये तेरा फंदों का डिजान है देखे एक फंदा सीधा बनाया हमने बारा फंदे उल्टे अब इसी को पूरी स्लाई में आपने रपेट करते जाना है धागा दूसरी तरफ करेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा अब लास्ट में दो फंदे बचेंगे एक फंदा सीधा और एक फंदा हमारा ये उल्टा तो ऐसे ही करते हुए ये सैकंड रो पूरी हमने कंप्लीट कर लेनी है अब थर्ड रो सीधी तरफ से देखिए इस फंदे को उतारिए और एक फंदा उल्टा बना लेजिए धागा अपनी तरफ करते हुए ये फंदा उल्टा अब थागा दूसरी तरफ करेंगे अब यहाँ पर एक फंदा सीधा अब इन दो फंदों में आगे से ऐसे स्लाइड डालते हैं और दो का एक कर देंगे धागा अपनी तरफ करेंगे यहां पर चारी डालेंगे यह एक दो तीन चार पांच यह छ ह्षे फंदे हमारे सीधी ठीक है? छह फंदे सीधे बनाने के बाद धागा फिर से अपनी तरफ कर लेंगे इस फंदे को ऐसे सीधा करेंगे पीछे से स्लाइड डालते हुए दोकाई कर देंगे धागा अपनी तरफ करते हुए बनाएंगे तो यहाँ पर हमारी जाली बीडल गई एक फंदा सीधा अब इसी डिजाइन को फिट से रिपीट करना है हमने तो कैसे करना है देखे धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा धागा दूसरी तरफ करेंगे एक फंदा ये सीधा अब आगे से स्लाइड डालेंगे दो फंदों में दोकाई कर देंगे धागा अपनी तरफ यहाँ पर जाली डालेंगे और ये छे फंदे सीधे आएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, अब धागा अपनी तरफ यहाँ पर फिर से जाली डालेंगे, इस फंदे को ऐसे सीधा कर लेंगे, इन दो फंदों में स्लाइड डालेंगे, पिछे से दो का एक, एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ एक उल्टा, और ये लास्ट का फंदा हमारा सीधा, इस तरह से, इस तरह से हमने ये थर्ड रो कंप्लीट कर ली, अब फॉर्ट रो देखिए, उल्टी तरफ से कैसे बनानी है हमने, ये फर्स्ट फंदा उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, एक फंदा सीधा, अब धागा अपनी तरफ करेंगे चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, ये चार फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, अब चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, और ये चार, फिर धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, अब देखें, हमने ये तेरा फंदों का डिजैन बनाया है उल्टी तरफ से, पहला फंदा हमारा सीधा, ये एस्टिस तो हमने उतारी ही लिया, ठीक है, इसे कांट नहीं करेंगे, ये एक फंदा सीधा, अब ये बारा फंदे पहले हमने उल्टे बनाये थे ना, लेकिन इस बार हमने फौर्ट रो में क्या क दागा अपनी तरफ ये एक दो तीन चार चार फंदे उल्टे दागा दूसरी तरफ चार फंदे अब सीधे एक दो तीन चार अब धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे एक दो तीन चार अब धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा एक उल्टा इस तरह से एक फंदा उतारेंगे धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा अब धागा दूसरी तरफ कर लेंगे यह सीधा फंदा इन दोनों को आगे से स्लाइड डालते हुए दो का एक कर देंगे दो का एक करने के बाएं यहां पर जारी डालेंगे धागा अपनी तरफ करते हुए यहां पर जारी डालेंगे यह दो फंदे सीधे बना लेंगे अब धागा अपनी तरफ यह चार फंदे हमारे उल्टे एक दो तीन चार चार फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ अब फिर से दो फंदे सीधे एक और ये दो फिर धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा कर लेंगे इन दोनों फंदों में पीछे से स्लाइड डालते वे दो काई करेंगे और यहां पर हमने चारी डाल दी अब धागा अपनी तरफ एक फंदा उल दो फंद सीधह दागा फिरसे अपनी तरफ करेंगे चार फंद उल्टे एक दो तीन चार फिर दागा दूसरी तरफ दो F abdha और ये एक सीधा, इस तरह से, ठीक है, एक फंदा उतारा, धागा दूसरी तरफ किया, ये एक फंदा सीधा, अब धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, और ये डिजाइन की छटी स्लाई, 6 रो है हमारी ठीक है, चार फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, अब धागा अपनी तरफ फिर से, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, फिर से इसी डिजाइन कर पीट करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अप अपनी तरफ चार फंदे उल्टे एक दो तीन चार फिर धागा दूसरी तरफ चार फंदे सीधे एक दो तीन चार फिर धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे एक दो तीन चार फिर धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा एक उल्टा ऐसे ही करते हुए देखिए छेस लाइएं शिक्स रो हमारी बनकर कंप्लीट होगी है इनी छेस लाइएं को आगया अगर रिपीट करते जाएंगे तो इस तरह से ये ब्यूटिफुल डिजाइन आपका रेडी हो जाएगा अगर कोई भी कंफ्यूजन आती है आपको तो दुबारा से वीडियो चलाइए और मेरी फर्स्ट रो से इसे बनाना स्टार्ट कर दीजिए आप एक दो बार बनाएंगे तो अच्छे से ये सेट हो जाएगा बहुत प्यारा बहुत सुंदर बहुत लाजवाब डिजाइन है जरूर ट्राइ कीजिएगा और जिस भी परजेक्ट में ट्राइ करेंगे ना मेरे साथ शेर भी जरूर कीजिएगा तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक शेर करना बिलकुल मत भूलना फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में बाबाए और बाहर जो शोर हो रहा तो इसलिए आपको कोई भी वाजय आती हो तो प्लीज माफ कर देना मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में बाबाए